गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग। आज मैं फिर से आप सभी को मनोविज्ञान पढ़ाने के लिए आया हूं। प्यारे बच्चों, मनोविज्ञान का जो आपका प्रथम अध्याय है, जिसका शीर्षक है मनोवैज्ञानिक गुणों में विभिन्नताएं एवं मूल्यांकन, बुद्धि के सिद्धांत एवं व्यक्तिगत भिन्नताएं। प्यारे बच्चों, जो आपका प्रथम अध्याय है, प्रथम अध्याय को मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से आप सभी को समझा दिया था। इसलिए प्यारे बच्चों, आज हम मनोविज्ञान का लघु प्रश्न उत्तर करेंगे। ठीक है, लघु प्रश्न उत्तर में कुल प्रश्नों की संख्या, कितना संख्या मैंने दिया है, लगभग चौदह प्रश्न, चौदह लघु प्रश्न मैंने आप सभी को दिया है। ठीक है प्यारे बच्चों, मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे पेड कोर्स में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो आप अवश्य रूप से हमारे पेड कोर्स में ज्वाइन कर जाइए। ठीक है, पूरे साल का पांचों विषय का मात्र आपको पंद्रह सौ रुपये प्यारे बच्चों आप सभी को लगेंगे, जिसमें सभी विषय आपको चैप्टर वाइज पढ़ाए जाएंगे। Chapter wise live classes, notes, question answer, question answer में M V V I, V V I प्रश्नों को चिन्हित किया जाएगा तथा सिलेबस को अक्टूबर के अंत में समाप्त करने के बाद रिवीजन भी आपको करवाए जाएंगे। यह कोर्स सिर्फ और सिर्फ Bihar Board वाले बच्चों के लिए है, वैसे बच्चों के लिए जो बच्चे कक्षा बारहवीं का एग्जाम आठ से 2023 में देंगे। तो प्यारे बच्चों, यदि आप हमारे पेड कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है सत्तर इकसठ पचास पैंतालीस बावन। प्यारे बच्चों, हम लोग आते हैं मनोविज्ञान के प्रथम लघु उत्तरीय प्रश्न पे। आपका जो प्रथम लघु उत्तरीय प्रश्न है, यह प्रश्न है, बुद्धि के अर्थ तथा स्वरूप का वर्णन करें। ठीक है, बुद्धि के अर्थ तथा स्वरूप का वर्णन करें। प्यारे बच्चों, इसे मैं काफ़ी अच्छे तरीके से बताया था। मैंने बुद्धि को भी काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने आपको बताया था। बुद्धि के अर्थ के संदर्भ में मैंने आपको बताया था कि दैनिक बोलचाल की भाषा में बुद्धि का अर्थ जो है विचार से लगाया गया है, जिसमें जो व्यक्ति है, व्यक्ति खास करके चिंतन करता है। क्या करता है? चिंतन करता है। ठीक है, उद्देश्यपूर्ण कार्य के लिए चिंतन करता है। ठीक है, जब व्यक्ति समस्या में पड़ जाता है, अपनी समस्या का समाधान करने के लिए चिंतन करता है। ठीक है, उसके बाद प्यारे बच्चों, इनका यदि मैं स्वरूप की मैं बात करूं तो स्वरूप के माध्यम से मैंने आपको बताया था कि बुद्धि के ही कारण आपको क्या होता है कि आपका जो उद्देश्यपूर्ण कार्य है वो आपको पूरा हो सकता है, अर्थात उद्देश्यपूर्ण कार्य में बुद्धि काफ़ी सहायक होता है, चिंतन करने में सहायक होता है, ठीक है। इस प्रकार से मैंने इसका स्वरूप भी बताया था, इसलिए इसका उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। बुद्धि वह समग्र क्षमता है जो व्यक्ति को तर्कपूर्ण चिंतन यानी विचार से तर्कपूर्ण चिंतन, उद्देश्यपूर्ण कार्य एवं प्रभावपूर्ण समायोजन में मदद करती है। इसके निम्नलिखित स्वरूप है। पहला, व्यक्ति को तर्कपूर्ण चिंतन में सहायक होती है। कौन सहायक होती है? तो प्यारे बच्चों बुद्धि, ठीक है, यानी बुद्धि के ही कारण हम लोग चिंतन कर पाते हैं, सोच पाते हैं। अब जो सोच पाते हैं, मान के चलिए आपके पास बुद्धि है तभी तो सोच पाते हैं। अब कोई मान के चलिए कि एक पागल आदमी है, पागल आदमी को कभी देखे हैं सोचते हुए, ठीक है, पागल आदमी का कोई लक्ष्य होता है? लक्ष्य नहीं होता, लेकिन आपका लक्ष्य है, आपका लक्ष्य है कि अब की बार नब्बे पार, यानी कि नब्बे प्रतिशत पार, ये लक्ष्य है। इस लक्ष्य के लिए आपने क्या किया? चिंतन किया कि कैसे मैं अब की बार नब्बे प्रतिशत से अधिक अंक लाऊंगा। उसके लिए आपने सोचा कि मैं प्रत्येक दिन सुबह में तीन बजे उठ करके छः बजे तक तीन घंटा पढ़ूंगी, रात में तीन घंटा, दिन में दो घंटा। इसके लिए आप देखिए क्या किए, अपने लक्ष्य को प्राप्ति करने के लिए चिंतन किए, ठीक है। तो बुद्धि का ही काम है चिंतन करना, ठीक है। यह चिंतन आपका जो उद्देश्यपूर्ण कार्य अर्थात जो आपका लक्ष्य है उस लक्ष्य को क्या करता है, तो पूरा करता है। इसलिए आपको दो, जो दूसरा पॉइंट हो जाएगा, व्यक्ति को उद्देश्यपूर्ण कार्य में सहायक होती है, ठीक है। तीसरा, व्यक्ति को वातावरण के साथ प्रभावपूर्ण तरीका से समायोजन स्थापित करने में सहायक होती है। अर्थात जैसा आपका समाज है यानी वातावरण है उसको समझ करके आप क्या करते हैं, आप उस प्रकार से कार्य करते हैं, ठीक है। चौथा पॉइंट है, इसका स्वरूप मूलतः संज्ञानात्मक होता है। कैसा होता है? तो प्यारे बच्चों संज्ञानात्मक। संज्ञानात्मक क्या होता है आगे के अध्याय में जब हम पढ़ेंगे तो काफी अच्छे तरीके से मैं आप सभी को समझा दूंगा, ठीक है। इसलिए प्यारे बच्चों अब हम आते हैं बुद्धि की परिभाषा दे। तो अभी तक मैंने प्यारे बच्चों आपको बताया था बुद्धि का अर्थ, दैनिक बोलचाल की भाषा में बुद्धि का अर्थ विचार से लगाया गया है, जिसमें व्यक्ति खास करके क्या करता है, चिंतन करता है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा जीवन का जितना भी चुनौती आपके सामने आता है तो उस चुनौती का समाधान भी आप बुद्धि के ही कारण कर, कर पाते हैं। यदि आपके पास बुद्धि नहीं होगा तो आप जो भी समस्या है या यूं कहे चुनौती है उसका सामना आप नहीं कर पाइएगा। कैसे नहीं कर पाइएगा? क्योंकि बुद्धि नहीं होगा तो आप सोच नहीं पाइएगा, अर्थात चिंतन नहीं कर पाइएगा। सोचना, चिंता, चिंतन करना क्या है, एक ही है आपका, ठीक है। लेकिन इनका जो परिभाषा है तो परिभाषा के संदर्भ में अनेक विद्वानों का अलग-अलग मत है।
आपको खास करके गाल्टन जी कहते हैं, यानी गाल्टन का कहना है कि बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है। क्या क्या है तो प्यारे बच्चों, बुद्धि पहचानने की पहचानने की तथा सीखने की शक्ति है। इसी प्रकार बुद्धि के परिभाषा के संदर्भ में अलग-अलग विद्वानों का अलग-अलग मत है। खास करके जो भी प्रमुख मत है सभी मतों को हमें देखेंगे, क्योंकि इन मत के हिसाब से आपका बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी प्यारे बच्चों आपका बनता है, ठीक है। इसलिए हम लोग बुद्धि का जो परिभाषा कुछ इस प्रकार से देंगे, उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। दैनिक बोलचाल की भाषा में बुद्धि शब्द का अर्थ विचार से लगाया जाता है। किससे लगाया जाता है तो प्यारे बच्चों, विचार से लगाया जाता है। बुद्धि शब्द से अभिप्राय किसी व्यक्ति को अपने परिवेश को समझने की क्षमता से, यानी आपका जो समाज है, जो परिवेश है, उसके समझने की क्षमता से है। पहला हो गया। विवेकपूर्ण चिंतन करने से, यानी सोचने से, विवेकपूर्ण चिंतन करने से और जीवन की चुनौतियों का सामना करने के लिए उपलब्ध संसाधनों का प्रभावी तरीका अपनाने से हम, ठीक है। फिर पैराग्राफ, ये तो हो गया नॉर्मल परिभाषा हो गया, लेकिन जो परिभाषा के संदर्भ संदर्भ में चूंकि मतभेद है, तो जितने भी मनोवैज्ञानिक है, मनो मनोवैज्ञानिक ने जो बुद्धि का जो परिभाषा दिया है, तो प्रमुख परिभाषा को खास करके हमें देखना है, ठीक है। तो इसलिए पैराग्राफ चेंज करके हम लोग लिखेंगे, विभिन्न मनोवैज्ञानिक द्वारा दी गई बुद्धि बुद्धि की मुख्य परिभाषा इस प्रकार है। किस प्रकार है तो प्यारे बच्चों, जो आपको नीचे दिया गया है, ठीक है। सर्वप्रथम गाल्टन के अनुसार, गाल्टन एक मनोवैज्ञानिक है, गाल्टन, गाल्टन नाम हो गया मनोवैज्ञानिक, तो गाल्टन के अनुसार यानी गाल्टन जी जो है बुद्धि का परिभाषा इस प्रकार दिए हम, बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है। क्या है तो प्यारे बच्चों, बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है। इसी प्रकार एक और आपका मनोवैज्ञानिक है, वह आपको बोला है मनोवैज्ञानिक जिनका नाम है बीनेट। क्या नाम है तो प्यारे बच्चों, बीनेट। बीनेट के अनुसार अर्थात बीनेट ने बुद्धि के संदर्भ में कहा, कहा है, क्या कहा है तो प्यारे बच्चों, किसी समस्या को समझना, उसके विषय में तर्क करना, क्या करना, उसके विषय में तर्क करना तथा किसी निश्चित निर्णय पर पहुंचना, ठीक है, तथा किसी निश्चित निर्णय पर पहुंचना बुद्धि की आवश्यक क्रियाएं हैं। कौन सी क्रिया है तो प्यारे बच्चों, आपको आवश्यक क्रियाएं हैं, यानी बुद्धि के सहारे हम क्या कर पाते हैं तो हम आपको सोच पाते हैं, चिंतन कर पाते हैं, समस्या का समाधान कर पाते हैं और किसी निश्चित निर्णय तक यदि हम पहुंच पाते हैं तो किसके कारण, तो प्यारे बच्चों आपको बुद्धि के ही कारण, ठीक है।
इसी प्रकार एक और आपका विद्वान है एस्टर्न। एस्टर्न के अनुसार, यानी एस्टर्न मनोवैज्ञानिक है, एस्टर्न मनोवैज्ञानिक के अनुसार बुद्धि क्या है? तो प्यारे बच्चों इनके अनुसार ये बुद्धि के संदर्भ में आपको परिभाषा देते हैं। बुद्धि एक सामान्य योग्यता है। क्या है तो प्यारे प्यारे बच्चों, बुद्धि एक सामान्य योग्यता है जिसके द्वारा व्यक्ति नई परिस्थितियों में अपने विचारों को जानबूझकर समायोजित कर लेता है। क्या कर लेता है तो प्यारे बच्चों, समायोजित कर लेता है। इसी प्रकार सबसे अंत में थॉर्नडाइक के अनुसार बुद्धि क्या है? तो वास्तविक परिस्थितियों के अनुसार अपेक्षित प्रतिक्रिया करने की योग्यता ही बुद्धि है। ठीक है प्यारे बच्चों, देखिए ये खास करके चार जो विद्वान हैं यानी मनोविग-, मनोवैज्ञानिक है, इन सभी को रट लेना है, याद कर लेना है। क्यों याद कर लेना है? क्योंकि आपके ऑब्जेक्टिव में भी यह प्रश्न पूछे जाते हैं। ऑब्जेक्टिव में आपको दे देगा, क्या देगा पता है आपको? देगा इस प्रकार से। देखिए लाइन को मैं कुछ इस प्रकार से ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है, इस प्रकार से आपको देगा। देखिए जैसे ये लाइन है, बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है, थोड़ा सा येलो कर लेता हूं, ठीक है, बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है, ठीक है, बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है। कहेगा किसने कहा? ये जो लाइन है ये प्यारे बच्चों किसके अनुसार? बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है, किसके अनुसार? आपके ऑप्शन में दे देगा एस्टर्न, बीनेट, गाल्टन। कौन कहा प्यारे बच्चों? जल्दी से कमेंट करके बताएगा फटाफट। बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति ऑब्जेक्टिव में दे देगा, ऑप्शन रहेगा गाल्टन, बीनेट, एस्टर्न। उत्तर क्या हो जाएगा? गाल्टन। इसी प्रकार आपको दे देगा इस लाइन को, बुद्धि एक सामान्य योग्यता है जिसके द्वारा व्यक्ति नई परिस्थितियों में अपने विचारों को जानबूझकर समायोजित कर लेता है। किसने कहा? गाल्टन ने कहा, बीनेट ने कहा, एस्टर्न ने कहा। तो उत्तर क्या हो जाएगा? एस्टर्न। इसी प्रकार देखिए चार ऑब्जेक्टिव आपका बना कि नहीं बना, बन गया। तो ऐसे में आपको इन चारों लाइन को याद कर लेना है कि जिससे क्या होगा कि आपका जो भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न है वह वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपका क्लियर हो सके। ठीक है, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे बुद्धि के प्रकार। प्यारे बच्चों हम लोग जो बुद्धि का प्रकार देख रहे हैं यह थॉर्नडाइक के अनुसार दिख रहे हैं। किनके अनुसार? तो प्यारे बच्चों थॉर्नडाइक के अनुसार। देखिए बुद्धि के संदर्भ में बुद्धि का जो प्रकार है भिन्न भिन्न विद्वानों ने भिन्न भिन्न प्रकार से बुद्धि का प्रकार बताए हैं। किसी ने दो बताया, किसी ने तीन बताया, किसी ने तीन के संदर्भ में प्रत्यक्ष बुद्धि, अप्रत्यक्ष बुद्धि और सामाजिक बुद्धि बताया, और किसी ने तीन में ही आपको संवेगात्मक बुद्धि बताया, ठीक है, व्यवहारिक बुद्धि बताया। तो खास करके बुद्धि के जो प्रकार हम लोग देख रहे हैं थॉर्नडाइक के अनुसार हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए बुद्धि का प्रकार प्रश्न आपको रहेगा तो आपको उत्तर भी इसी प्रकार से लिखना है। लिखना है मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक ने, यानी सबसे पहले विद्वान का नाम देंगे कि किनके अनुसार किन ये कितने वर्गों में बांटा गया है, ठीक है। तो मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक ने बुद्धि को निम्नलिखित तीन वर्गों में विभाजित किया है। कितने वर्ग में? तो प्यारे बच्चों तीन वर्गों में विभाजित किया है।
सबसे पहला वर्ग आपको आता है प्रत्यक्ष बुद्धि। कौन सा बुद्धि? तो प्यारे बच्चों प्रत्यक्ष बुद्धि। मैंने आप सभी को प्रत्यक्ष बुद्धि भी काफी अच्छे तरीके से लेक्चर की क्लास में समझाया था। मैंने कहा था कि प्रत्यक्ष बुद्धि के अंतर्गत जो बच्चे जो होते हैं, जो व्यक्ति होता है, वह सामानों को, चिन्हों को, वस्तुओं को भली प्रकार से समझ यानी कि जान पाते, ठीक है। तो प्रत्यक्ष बुद्धि में देखिए, इसमें व्यक्ति को वस्तुओं एवं पदार्थों को भली प्रकार समझने की शक्ति होती है। क्या होती है तो प्यारे बच्चों? शक्ति होती है, यानी समझ शक्ति होती है कि कौन बेंच है, कौन डेस्क है, यानी वस्तु को अच्छे तरीके से वह क्या कर लेता है तो प्यारे बच्चों आपको समझ लेता है, ठीक है। अब आपका नेक्स्ट आपका है अप्रत्यक्ष बुद्धि। कौन सा तो बुद्धि प्यारे बच्चों? अप्रत्यक्ष बुद्धि। अप्रत्यक्ष बुद्धि भी मैंने काफी अच्छे तरीके से आपको मैंने बताया था कि जितने भी साहित्यकार होते हैं वो सभी के सभी अप्रत्यक्ष बुद्धि को ही अपनाते हैं, क्योंकि अप्रत्यक्ष बुद्धि आपको पुस्तकीय ज्ञान होता है। क्या कैसा होता है तो खास करके पुस्तकीय ज्ञान होता है, ठीक है। तो अप्रत्यक्ष बुद्धि को प्यारे बच्चों आपको कुछ इस प्रकार से डील करना है, आपको डैश दे करके लिखना है। इस बुद्धि का, ठीक है, इस बुद्धि का ज्ञान प्राप्त करने से संबंध होता है। किससे संबंध होता है तो प्यारे बच्चों? ज्ञान प्राप्त करने से संबंध होता है। इस बुद्धि का प्रयोग पुस्तकीय ज्ञान, ठीक है, इस बुद्धि का प्रयोग पुस्तकीय ज्ञान प्रतीकों तथा चिन्हों को समझने में किया जाता है, ठीक है, तथा चिन्हों को समझने में किया जाता है। साहित्यकार अथवा कवि, साहित्यकार अथवा कवि इसी प्रकार की बुद्धि का प्रयोग करते हैं। क्या करते हैं तो प्यारे बच्चों? इसी प्रकार की बुद्धि का आपको प्रयोग करते हैं, ठीक है। कुल मिलाकर कहें, यदि लेक्चर वीडियो आप नहीं देखे हैं तो पर, अप्रत्यक्ष बुद्धि वह वह बुद्धि होता है जो पुस्तक के माध्यम से प्राप्त होता है, ठीक है। नेक्स्ट है सामाजिक बुद्धि। तो सामाजिक बुद्धि को भी मैंने काफी अच्छे तरीके से आपको बताया था कि समाज में रह कर के जो बुद्धि हासिल किया जाता है वही सामाजिक बुद्धि आपको कहलाता है। इससे जो व्यक्ति होता है वह समा-, वह समाज के अनुकूल आपको कार्य करता है, ठीक है। तो सामाजिक बुद्धि को डैश देकर के हम लोग लिखेंगे। सामाजिक बुद्धि का तात्पर्य व्यक्ति को समाज के अनुकूल बनाने की क्षमता से है। किससे है तो प्यारे बच्चों? व्यक्ति समाज के अनुकूल बनाने की क्षमता से है। इसके द्वारा व्यक्ति समाज को समझकर, ठीक है, इसके द्वारा व्यक्ति समाज को समझकर उसके व्यवहार, उसके अनुसार व्यवहार करने लगता है। क्या करने लगता है तो प्यारे बच्चों? उसके अनुसार व्यवहार करने लगता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों जो तीसरा प्रश्न है आपका, तीसरा प्रश्न समाप्त हो चुका है बुद्धि के प्रकार। इसलिए अब हम आते हैं दूसरे प्रश्न पे। दूसरा आपका प्रश्न है कि बुद्धि लब्धि क्या होता है। मैंने बुद्धि लब्धि को काफी अच्छे तरीके से बताया था और यहां तक कि बुद्धि लब्धि निकालना भी मैंने आपको बताया था। मैंने आपको ये भी बताया था कि बुद्धि लब्धि को शॉर्टकट में आईक्यू भी हम लोग बोलते हैं, ठीक है।
मैंने आपको बताया था कि बुद्धि लब्धि हम किसे कहेंगे, तो बुद्धि लब्धि सामान्यतः योग्यता की गति की ओर संकेत करता है। किसकी ओर संकेत करता है? तो योग्यता की गति की ओर, ठीक है, यानी कि आपके अंदर कितना योग्यता है, ठीक है। तो बुद्धि लब्धि को कुछ इस प्रकार से हम लोग उत्तर लिखेंगे। बुद्धि लब्धि सामान्य योग्यता की गति की ओर संकेत करता है। क्या करता है? तो प्यारे बच्चों संकेत करता है। मनोवैज्ञानिक कॉल और ब्रूस ने, यानी कॉल और ब्रूस, ठीक है, ने बुद्धि लब्धि के संबंध में बताया है कि बुद्धि लब्धि यह बताती है कि शिशु की मानसिक योग्यता का किस गति से विकास हो रहा है। यानी जो शिशु है उस शिशु का जो मानसिक योग्यता यानी मानसिक जो क्षमता है वह किस गति से विकास कर रहा है। यदि बुद्धि लब्धि कम है तो शिशु मूर्ख महामूर्ख होगा, यदि बुद्धि लब्धि मध्यम है तो बच्चा औसत होगा, बुद्धि लब्धि ज़्यादा है तो बच्चा क्या हो, क्या होगा? तो प्रतिभाशाली होगा, ठीक है। तो जिसमें मैंने आपको बताया था कि जिस बालक का 140 से अधिक बुद्धि लब्धि रहता है तो वह बालक क्या कहलाता है? तो प्यारे बच्चों आपको प्रतिभाशाली कहलाता है। मैंने इसे काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया था, ठीक है। अब हम प्यारे बच्चों पांचवें प्रश्न पर आते हैं। आपका जो पांचवा प्रश्न है, बुद्धि लब्धि निकालने की विधि बताइए, ठीक है। तो प्यारे बच्चों मैंने आप सभी को बुद्धि लब्धि निकालने का विधि भी बताया था, तो उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। बुद्धि मापने के लिए बुद्धि लब्धि का उपयोग सूत्र के द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। किसके द्वारा? तो प्यारे बच्चों सूत्र के द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। तो बुद्धि लब्धि बराबर बौद्धिक आयु भागा वास्तविक आयु, यथार्थ आयु कहिए या वास्तविक आयु कहिए, बात बराबर है, गुना 100, ठीक है। यानी बौद्धिक बौद्धिक आयु भागा, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, बौद्धिक आयु भागा वास्तविक आयु और गुना 100 कर देंगे, ठीक है। बौद्धिक आयु भी मैंने आपको बताया था कि अब देखिए बौद्धिक आयु आपको क्या होता है, बौद्धिक आयु को भी हम लोग मानसिक आयु कहते हैं। बौद्धिक आयु कहिए या मानसिक आयु कहिए तो बात बराबर है। अब देखिए मान के चलिए ये ये लड़का ये लड़का 10 साल का है, तो 10 रियल में 10 साल का है, तो ये 10 साल का हो गया वास्तविक आयु। अब ये लड़का 10 साल के होने के बावजूद ये बिहेव करता है 5 साल वाले लड़का जैसा बिहेव करता है, तो इसका बौद्धिक आयु 5 साल हो जाएगा। यदि ये लड़का भले 10 साल का है और ये एकदम बूढ़ा जैसा बात करता है कि मानो जैसे ये 40 वर्ष का हो, तो इसका बुद्धि लब्धि क्या हो जाएगा, तो 40 वर्ष, सॉरी इसका बौद्धिक आयु 40 वर्ष का आपको हो जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार देखिए हम निकालेंगे, यदि शिशु की, यदि किसी शिशु की बौद्धिक आयु 12 वर्ष है, ठीक है, बौद्धिक आयु 12 वर्ष, ठीक है, और यथार्थ आयु 10 वर्ष, यानी रियल में 10 वर्ष का है लेकिन उसका दिमाग जो है 2 वर्ष ज्यादा का है, यानी 12 वर्ष वाला लड़का का है, इसलिए 12 वर्ष हो गया बौद्धिक आयु अर्थात मानसिक आयु, 10 वर्ष हो गया आपको वास्तविक आयु। तो बुद्धि लब्धि इस प्रकार निकाला जा सकता है। तो 12 भागा 10 गुना 100 तो कितना हो जाएगा, तो जीरो जीरो कट के उत्तर आ जाएगा 120 आ जाएगा। क्या आ जाएगा तो प्यारे बच्चों 120, तो 120 उसका आईक्यू हो गया, यानी बुद्धि लब्धि हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों हम लोग क्या करते हैं तो आपको बुद्धि लब्धि निकालते हैं, ठीक है। अब प्यारे बच्चों आपका छठा प्रश्न है, छठा प्रश्न है, मानसिक आयु या बौद्धिक आयु से आप क्या समझते हैं? तो मानसिक आयु कहिए या बौद्धिक आयु कहिए, दोनों का दोनों बात आपका बराबर है। तो उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है, मनुष्य अथवा शिशु की बुद्धि स्तर उसकी बौद्धिक आयु की ओर इशारा करता है। क्या करता है तो प्यारे बच्चों इशारा करता है, ठीक है। मनुष्य मनुष्य अथवा शिशु का बुद्धि स्तर उसकी बौद्धिक आयु की ओर इशारा करता है। बौद्धिक आयु किसी विशेष आयु स्तर पर परिपक्वता को प्रदर्शित करता है। किसको प्रदर्शित करता है? परिपक्वता। मतलब कि यदि 10 साल का लड़का है, यदि 10 साल का लड़का है, बात करने से लगता है कि उसका दिमाग 15 वर्ष का है, अर्थात वह उसका बौद्धिक आयु क्या हो जाएगा? 15 वर्ष, ठीक है। यानी परिपक्वता के और वह क्या करता है तो प्यारे बच्चों प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट आपका सातवां प्रश्न है, शाब्दिक बुद्धि परीक्षण से आप क्या समझते हैं? मैंने शाब्दिक को समझाया, अशाब्दिक को समझाया, ठीक है, यहाँ तक कि काफी अच्छे तरीके से मैंने आप सभी को समझाया था। तो प्रश्न है, शाब्दिक बुद्धि परीक्षण से आप क्या समझते हैं? मैंने आपको कहा था शाब्दिक बुद्धि परीक्षण में शब्दों का प्रयोग किया जाता है, अर्थात जिस परीक्षण में भाषा का प्रयोग किया जाए यानी शब्दों का प्रयोग किया जाए वह परीक्षण ही शाब्दिक बुद्धि परीक्षण कहलाएगा। यह मौखिक और लिखित दोनों में हो सकता है, या तो मौखिक आपसे पूछेगा या तो लिखा करके आपसे एग्जाम देगा, ठीक है। और यह जो परीक्षण होता है काफ़ी कम समय में हो जाता है और कम खर्चीला होता है। काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने आपको लेक्चर की क्लास में समझाया था, इसलिए उत्तर हम लोग लिखेंगे किस प्रकार से लिखेंगे, ठीक है। जिन परीक्षणों में शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें शाब्दिक बुद्धि परीक्षण कहते हैं। यह परीक्षण मौखिक या लिखित दोनों प्रकार से किए जा सकते हैं, ठीक है। यह परीक्षण मौखिक मौखिक या लिखित दोनों प्रकार से किए जा सकते हैं। यह परीक्षण कम खर्चीली और कम समय में हो जाने वाले हैं, ठीक है। यानी ये जो परीक्षण होता है ये कम खर्चीला होता है, कम ही खर्च में आपको हो जाता है और प्यारे बच्चों कम ही समय में आपको हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है आठवां प्रश्न है, अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण से आप क्या समझते हैं? तो सिंपल सी बात है कि, जि, कि जिस बुद्धि परीक्षण में शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाएगा वह बुद्धि परीक्षण अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण आपको कहलाएगा। जैसे मूर्ति के माध्यम से परीक्षण, चित्र के माध्यम से, संकेतों के माध्यम से, वस्तुओं के माध्यम से, ठीक है, इस प्रकार से जब परीक्षण किया जाएगा तो अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण आपको कराया जाएगा। जैसे कोई कलर दे देगा, कलर को कहेंगे, बोलेंगे बच्चा को बताओ बाबू या कौन सा कलर, बाबू कहेगा पीला कलर, तो उसका हो गया परीक्षण। ठीक है, यानी बच्चे को कलर पता है। ठीक है, तो इसलिए यह जो बुद्धि परीक्षण होता है काफ़ी खर्चीला हो जाता है, इसमें काफ़ी ज़्यादा समय भी लगता है। तो इसका उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण में शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाता, यानी जो शब्द होता है उसका प्रयोग नहीं किया जाता है। इस परीक्षण में चित्र, मूर्त सामग्री, संकेतों और प्रतीकों के रूप में समस्याएं को रखी जाती है। यह परीक्षण अधिक खर्चीला और अधिक समय में पूरा होते हैं। ठीक है, यानी अधिक तो खर्चीला है और अधिक समय में पूरा भी होता है, यानी समय भी ज़्यादा लगता है। ठीक है, अब प्यारे बच्चों आपका नम्मा प्रश्न है, नाइन्थ आपका प्रश्न है। ठीक है, व्यक्तित्व भिन्नता अथवा मानव प्रकार्यों में व्यक्तिगत भिन्नता बतावे या व्यक्तिगत भिन्नता पूछे, सब एक ही है, घबराना नहीं, सब व्यक्ति एक ही है। कुल मिलाकर के कहिए तो व्यक्तिगत भिन्नता क्या है, आपसे पूछेगा कि व्यक्तिगत भिन्नता से आप क्या समझते हैं, या मानव प्रकार्यों में व्यक्तिगत भिन्नता बतावे या व्यक्तित्व भिन्नता क्या है, सब आपको बात आपको बराबर है। ठीक है, तो इसका उत्तर कुछ इस प्रकार से प्यारे बच्चों हम लोग देंगे। ठीक है, व्यक्तित्व भिन्नता का तात्पर्य किन्हीं दो व्यक्तियों के व्यक्तित्व गुण एवं क्रियाओं में अंतर से, यानी कि दो व्यक्ति के बीच का गुण एवं क्रियाओं में अंतर को ही हम लोग व्यक्तिगत भिन्नता बोलते हैं। प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे से शारीरिक तथा मानसिक गुणों में क्या होता है तो प्यारे बच्चों भिन्न होता है, यानी अलग-अलग होता है, मानसिक रूप से भी अलग होता है और शारीरिक रूप से भी अलग होता है। दो व्यक्ति कभी भी देखिएगा एक बुद्धि का नहीं होता, एक शरीर का आपको नहीं होता है। इसी को हम लोग व्यक्तित्व भिन्नता बोलते हैं, सॉरी व्यक्तिगत भिन्नता बोलते हैं। नेक्स्ट आपका प्यारे बच्चों दसवां आपका प्रश्न है, बुद्धि तथा ज्ञान में अंतर स्पष्ट करें। मैंने आपको ये भी काफी अच्छे तरीके से बता दिया था, बुद्धि तथा ज्ञान में अंतर काफी अच्छे तरीके से प्यारे बच्चों हम आप सभी को बता दिया था। ठीक है, तो देखिए बुद्धि तथा ज्ञान में निम्नलिखित अंतर है। बुद्धि व्यक्ति की जन्मजात क्षमता है, बुद्धि जो है व्यक्ति की जन्मजात क्षमता है जो संभवतः, ठीक है, जो संभवतः वंश परंपरा के गुणों सो गुणों से भी प्रभावित होती है। अर्थात कहने का मतलब जिसके पिताजी गुणी होते हैं, बुद्धि भरा रहता है, तो ज़्यादा चांस होता है कि बेटा भी समझदार होता है। यानी जैसा पिताजी जितना समझदार होते हैं वैसा ही उनका बेटा भी होता है, ये ज़्यादा चांसेज होता है। यदि ऐसा है तो इसका मतलब कि बेटा में जो आपको बुद्धि आया है वो अपने वंश से आया, किससे आया तो वो अपने वंश से। तो बुद्धि क्या होता है कि एक वंश से दूसरे वंश में ट्रांसफर होता है, जबकि ज्ञान में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, अतः व्यक्ति अपने पूर्व अनुभवों से लाभान्वित हो सकता है, जबकि ज्ञान की जन्मजात क्षमता नहीं है। ठीक है, जबकि ज्ञान की जन्मजात क्षमता नहीं है। ठीक है, बुद्धि तो जानते हैं बुद्धि क्या होता है, जैसे सोचना, चिंतन करना बुद्धि का काम है, जबकि ज्ञान क्या, ज्ञान किसी बारे में जानना। जैसे इतिहास आप पढ़ लिए हड़प्पा सभ्यता, तो हड़प्पा सभ्यता के बारे में जान रहे हैं तो वो ज्ञान है कि हड़प्पा सभ्यता पाँच हजार वर्ष पूर्व पुरानी सभ्यता थी। यह क्या है, यह ज्ञान है। आप जानते हैं हड़प्पा सभ्यता के बारे में। मान के चलिए आप अब कुआं में कूद गए, सॉरी यानी कुआं में आप गिर गए, अब गिर गए तो कुआं से कैसे बाहर निकलना है, तो इसमें ज्ञान काम आएगा कि हड़प्पा सभ्यता में जो है जो भी कहानी वो आपको काम आएगा, नहीं काम आएगा, बल्कि बुद्धि काम आएगा। बुद्धि के जरिए आप सोचिएगा, समझिएगा, अपनी समस्या को हल करिएगा, ठीक है। तो इसलिए बुद्धि जो होता है वो आपको प्यारे बच्चों जन्मजात होता है, यानी जन्मजात ट्रांसफर होता है, जबकि ज्ञान में ऐसा कुछ संभव आपको नहीं है। दूसरा, बुद्धि कठिनाइयों को समझकर मस्तिष्क को निर्णय लेने के लिए प्रेरणा देती है, यानी जो भी कठिनाई है उस कठिनाई को समझ करके बुद्धि आपको दिमाग को प्रेरणा देगा कि आपको क्या करना है, जबकि ज्ञान में ऐसा कुछ संभव आपको नहीं है। आपके पास जो भी समस्या है ज्ञान थोड़ी काम देगा, बस एक बारे में जानते हैं। जैसे ज्ञान है, आपके पास ज्ञान है कि बिहार का, का राजधानी पटना है, तो उसको उसके होने से आपकी समस्या का यह समाधान नहीं होगा। जो भी समस्या है आप सोचिएगा, तो जैसे ही सोचिएगा, चिंतन करिएगा, वो बुद्धि का काम हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका बुद्धि स्मरण शक्ति पर निर्भर करती है। किस पर करती है? तो प्यारे बच्चों बुद्धि स्मरण शक्ति पर निर्भर करती है, ठीक है। यह अनिवार्य नहीं कि बुद्धिमान मनुष्य विद्वान भी हो या कोई विद्वान मनुष्य बुद्धिमान भी हो। इस लाइन को लेक्चर की क्लास में काफी अच्छे तरीके से मैंने समझाया था, इसलिए लेक्चर क्लास में जाकर के इसको समझिए, क्योंकि यहाँ समझाने में काफी ज्यादा समय लग जाएगा, ठीक है। इस लाइन को मैंने आपको कहा था कि जिसके पास बुद्धि है तो वह बुद्धिमान कहलाएगा, जिसके पास ज्ञान है तो वह ज्ञानी कहलाएगा। अब जरूरी नहीं कि हर बुद्धिमान ज्ञानी हो और जरूरी नहीं कि हर ज्ञानी बुद्धिमान हो। कहने का मतलब ये आप हैं, आप अनपढ़ है, अनपढ़ है, गवार है, लेकिन आपके पास चिंतन करने का शक्ति ज्यादा है, ठीक है, इसलिए आपके पास बुद्धि है। लेकिन बुद्धि है, आप पढ़े नहीं है, इसलिए आपके पास ज्ञान ही नहीं है, आप जानते ही नहीं है कि बिहार का राजधानी क्या है, ठीक है, भारत का राजधानी क्या है, या हड़प्पा सभ्यता क्या है, या मुगल सल्तनत क्या, कुछ जानते हैं? नहीं जानते हैं। तो इसलिए आप बुद्धिमान तो हैं लेकिन आप ज्ञानी नहीं है। अब ज्ञानी जैसे कि ये मान के चलो ये मैं हूं, मैं हिस्ट्री काफी अच्छे तरीके से मैं जानता हूं, हिस्ट्री में ए से लेकर के जेड तक मैं जानता हूं, इसलिए मैं ज्ञानी बन गया। ज्ञानी किसका? तो इतिहास का। अब ज्ञानी होने से ही मैं जरूरी नहीं कि मैं बुद्धिमान भी हो सकता हूं, ठीक है। अब मान के चलिए मैं इतिहास का प्रोफेसर हूं और समाज में मैं गया और समाज में कोई मर गया और मैं बगल में और मैं अपने घर में गाना बजा दिया, तो समाज के लोग क्या कहेगा? भले ही यह इतिहास का प्रोफेसर है लेकिन इसके पास इतना बुद्धि नहीं, नहीं है कि समाज में मर गया है और ये गाना बजा रहा है, है कि नहीं? तो इसलिए जरूरी नहीं कि हर विद्वान बुद्धिमान हो, सॉरी हर विद्वान बुद्धिमान हो और हर बुद्धिमान विद्यमान हो, ये जरूरी आपको नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट है, ज्ञान बुद्धि पर आश्रित होता है, ठीक है। ज्ञान जो होता है प्यारे बच्चों वह बुद्धि पर आश्रित होता है, जबकि बुद्धि ज्ञान पर निर्भर नहीं करती है, जबकि बुद्धि जो होता है वो ज्ञान पर निर्भर आपको नहीं करती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका इलेवेंथ प्रश्न है, बुद्धि के सिद्धांतों के नाम लिखे। तो उत्तर बुद्धि के सिद्धांत निम्नलिखित है, एक तत्व सिद्धांत, द्वितत्व सिद्धांत, बहुतत्व सिद्धांत, समूहखंड सिद्धांत, त्रितंत्रीय सिद्धांत, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मंद बुद्धि बालक से आप क्या समझते हैं? प्यारे बच्चों मंद बुद्धि बालक प्रतिभाशाली बालक, मैंने काफी अच्छे तरीके से मैंने आपको समझाया था लेक्चर की क्लास में, ठीक है। तो देखिए मन बुद्धि बालक हम क्या कहेंगे, जिसका आईक्यू काफी कम होता है, यानी 70 से कम होता है, ठीक है। जैसे कि एक मैं टेबल यहाँ पर जैसे मैं दे रहा, मैं आपको दे रखा हूँ, ठीक है। अब जैसे ही मंद बुद्धि क्या आपको कहलाएगा, ठीक है, जैसे ही प्यारे बच्चों यहाँ पर देखेगा औसत बुद्धि है, जैसे 80 से कम आपको जाएगा तो यह बालक जो हो जाएगा वो आपको मंद बुद्धि आपको कहलाएगा। प्रतिभाशाली या प्रतिभावन यानी कि जीनियस, प्रतिभाशाली यहीं पर आपका हो गया, वह कहलाएगा जिसका आईक्यू 140 से आपको अधिक हो, ठीक है। अब जैसे कि दैनिक बोलचाल की भाषा में आप लोग है ना कहते हैं ना कि ये महामूर्ख है, महामूर्ख को अंग्रेजी में इडियट ही बोलते हैं, इडियट। तो इडियट कौन होता है, जिसका बुद्धि लब्धि 25, 20 या 25 से क्या होता है तो प्यारे बच्चों कम होता है, ठीक है। सॉरी यहाँ पर, यहाँ पर से कम होगा, ठीक है, 20 50 यहाँ पर से नहीं होगा, यहाँ जो 50 है 50 मीटर, 20 या 25 से कम, ठीक है, 20 या 25 से कम वाले जिसके पास बुद्धि लब्धि होगा वह महामूर्ख आपको कहलाएगा। मूर्ख कौन कहलाएगा, जिसका बुद्धि लब्धि 50 से 60 के बीच में होगा वह मूर्ख कहलाएगा। मन बुद्धि कौन कहलाएगा, जिसका बुद्धि लब्धि 90 से 80 से 90 के बीच में होगा मन बुद्धि कहलाएगा। औसत नॉर्मल बच्चा कौन होगा, जो 90 से 110 के बीच में जिसके पास होगा वह आपको नॉर्मल होगा, ठीक है। जीनियस कौन कहलाएगा, जिसका बुद्धि लब्धि प्यारे बच्चों 140 से आपको अधिक हो। इसी प्रकार यहाँ पर प्रश्न है मन बुद्धि बालक से आप क्या समझते हैं, तो जाहिर सी बात है इसका जो बुद्धि लब्धि होगा प्यारे बच्चों काफी ज्यादा आपको कम है होगा, ठीक है। तो उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है, मंद बुद्धि बालक की औसत योग्यता, ठीक है, मंद बुद्धि बालक की बौद्धिक योग्यता औसत बालकों से कम होती है। क्या होती है तो प्यारे बच्चों कम होती है। ऐसे बालक मानसिक मंदता से ग्रसित होते हैं, इसलिए इसे मंद बुद्धि बालक कहा जाता है। ऐसे बालक की बुद्धि लब्धि 70% या उससे भी कम होती है, ठीक है। नेक्स्ट है प्रतिभाशाली बालक से आप क्या समझते हैं, तो प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि औसत बालकों से अधिक तीव्र होती है। तो औसत कहाँ पर, यहाँ पर से है, तो इससे ज्यादा क्या होगा, तो प्यारे बच्चों अधिक तीव्र होगा, ठीक है। तो प्रतिभाशाली बालक की औसत, प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि औसत बालकों से अधिक तीव्र होती है, यानी उसकी बुद्धि लब्धि औसत बालकों से ज्यादा होती है। प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि लब्धि 140 से अधिक होती है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका प्रतिभाशाली बालक आपको हो गया। अब यहाँ पर आता है बुद्धि लब्धि के आधार पर व्यक्तियों का वर्गीकृत करें, ठीक है। तो टर्मन ने बुद्धि लब्धि के आधार पर व्यक्तियों का वर्गीकरण इस प्रकार से किया। एक तरफ आप बुद्धि लब्धि लिखिएगा, एक तरफ बुद्धि वर्ग लिखिएगा। आपके एग्जाम में यह कई बार प्रश्न पूछा जाता है, आपको रहेगा 140 से अधिक व्यक्ति कहलाते हैं, प्रतिभावान आपको कहलाता है, यानी कि जीनियस आपको है कहलाता है, ठीक है, या प्रतिभाशाली आपको कहलाता है, ठीक है। औसत बुद्धि वाला कौन कहलाएगा? जिसके पास 90 से 110 हो। इसी प्रकार मूर्ख कौन कहलाएगा? तो पच-, ये प्यारे बच्चों 50 से 60 जिसका बुद्धि लब्धि होगा वो आपको मूर्ख आपको कहलाएगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों आशा करता हूं कि आपको यह क्लास काफ़ी अच्छी लगी हो। यदि आप हमारे पेड कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है सत्तर एक सौ पचास पैंतालीस बावन। धन्यवाद।